फ्रेंड कस्टम URL कैसे लगाते हैं इसके बारे में हम जानेंगे तो सबसे पहले आपको Chrome ब्राउजर में जाना होगा उसके बाद आपको टाइप कर लेना होगा YouTube.com तो दोस्तो YouTube.com खोलते ही आपको फर्स्ट वाले आइकन पर ही क्लिक करना होगा उसके बाद आपको Chrome ब्राउजर में ही इसको खोलना होगा तो दोस्तो कस्टम URL आप तभी लगा सकते हैं जब आपका 100 सब्सक्राइबर कम्प्लिट हो गया होगा यदि 100 सब्सक्राइबर आपका कम्प्लिट नहीं हुआ होगा तो आपका स्टम URL नहीं क्रियेट कर सकते हैं तो दोस्तो खुलने तक वेट करते हैं तो जैसे यह खुलता है आगे के प्रोसेस आपको बताएंगे तो दोस्तो सबसे पहले यह देखिए आपका चैनल का लोगो दिख रहा होगा उसके क्लिक करेंगे इसके बाद योर चैनल पे क्लिक करेंगे आपको सबसे पहले आपका जो तो मोबाइल में साइट होता है उसको देश्ट आप साइट पे कर लेंगे यदि आप लेप्टप में कर रहे हैं तो कोई दिकत नहीं है आप यदि मोबाइल में कर रहे हैं तो आपको डेश्ट आप साइट करना पड़ेगा दोस्तो सबसे पहले मैं डेश्ट आप साइट कर कर लिया है तो दोस्तों सर्वर प्रोब्लम है इसलिए थोड़ा नेट श्लो चल रहा है इसके लिए आप से छहमा चाहता हूं तो खुलने के बाद आपको आपका जो चैनल का लोगो दिखेगा उसी पर क्लिक करना होगा तो दोस्तों खुलने तक वैट करते हैं तोस्तों चैनल का लोगो होगा उस पर क्लिक किजेगा अभी मेरा चैनल का लोगो यहाँ पर दिखेगा मैं उस पर क्लिक करूंगा उसके बाद आपको फिर से यूर चैनल पर क्लिक करना होगा यूर चैनल पर क्लिक करने के बाद इस परकर का इंटरफेस खुलेगा तो दोस्तों यहाँ पर मैं जूम आउट करके दिखा देता हूं कि यहां से आपको कहां पर क्लिक करना है तो आपको दिख रहा होगा यहां पर कस्टोमाइच चैनल कस्टोमाइच चैनल पर क्लिक किजेगा इसके बाद आपको कंटिन्यू टू इस्टूडियो पर ही क्लिक करना होगा आप गेट द दिखा देते हैं जिसके बाद आपको यहां पे जो दिखी बेसिक इनफोर्मेशन दिख रहा होगा उस पे क्लिक करना होगा इसके बाद स्क्रोल करके नीचे को और जाएंगे तो आपको यहां पे देखिए सेट अ कस्टम यूरल टू यूर चैनल लिखा होगा तो दोस्तों य दोस्तों इसका आपके चैनल के लिए लाब होगा क्योंकि कस्टम यूरल एक ऐसा यूरल है जो एदम सोट हो जाता है अपना नेम लगा देता हूँ गुरू के ना हुए है अट कर रहा हूँ आप कंफर्म करने क्ला जाए कंफर्म क्रियेट मुझे तो ध्यान रहे दोस्तों यह आप एक ही बार कस्टम यूरल क्रियेट कर सकते हैं इसके बाद आप दूसरा कस्टम यूरल क्रियेट नहीं कर सकते हैं तो गाइज मैं अपना कस्टम यूरल कुछ चेंज करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं सबसे पहले अपना जो मुरे पहले से कस्टम यूरल इसमें औरडिदि दिया था। इसमें मैं Name add कर लिता हूँ। तो यहाँने Name add नम क्रियर्ट कर सकते हैं दोबारा आपसे कस्टम url क्रियट नहीं कर प्लेंगे यहां पर देखिये मेरा कस्टम url क्रियर्ट हो चुका है तो गयर्च हम आपको दखा रहे हैं की इसका custom URL का क्या फैदा है तो दोस्तों आप ब्राउजर में जाईएगा और वहाँ पे youtube.com उसके बाद youtube.com टाइप किजिएगा उसके बाद आपका जो custom URL है यहाँ पे टाइप करना होगा supertech guru type कर लेता हूँ उसके बाद अपना name जो add किया था उसको डाल देता हूँ और यहाँ पे slash देना भूल गया था तो slash देता हूँ उसके बाद यहाँ पे search मारता हूँ तो जैसे ही आप यहाँ पे search मारिएगा आपका channel का पूरा details खुल जाएगा तो यह देखिए दोस्तो custom URL का कमाल custom URL आप जरूर से जरूर create किजिए और यदि ए वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे channel को subscribe, like and share करना न भूले धन्यवाद